दोस्तों, अगर आप 500 हज़ार रुपये का छोटा अमाउंट का लोन लेना चाहते हैं तो आज के इस वीडियो में मैं आपको जिस एप्लीकेशन के बारे में बताने वाला हूं, इस एप्लीकेशन से आप 500 हज़ार रुपये का लोन आराम से ले सकते हैं। बस यहां पर आपको इकसठ दिनों के लिए ही लोन मिलता है, लेकिन छोटा अमाउंट का लोन आपको मिल जाता है। यहाँ पर आप लाइव देख सकते हैं, लोन अमाउंट मुझे यहाँ पर पाँच सौ रुपये का अप्रूवल दिया गया है। इकसठ दिनों के लिए मुझे यहाँ पर लोन ये दिया जा रहा है, जो मैं आप यहाँ पर जो है डायरेक्टली बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर सकता हूँ। ऐसे में अगर आप भी पाँच सौ हज़ार रुपये का लोन लेना चाहते हैं, अगर आपको दूसरे एप्लीकेशन से लोन नहीं मिल पा रहा है, तो मैं आपको इस वीडियो में फुल प्रोसेस बताने वाला हूं कि कैसे आपको पाँच सौ हज़ार रुपये का छोटा अमाउंट का लोन बैंक अकाउंट में ट्रांसफर करना है, कैसे आपको बैंक अकाउंट में लेना है। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और आगे जानते हैं। तो इससे पहले अगर आप वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो लाइक कर दीजिए और नीचे कमेंट करके बताएं कि आपको कितने रुपये का पर्सनल लोन चाहिए। तो सबसे पहले मैं आपको थोड़ा डिटेल्स में बता देता हूं कितने रुपये का लोन मिलता है, कितने दिनों के लिए लोन मिलता है और कितना इंटरेस्ट आपको यहाँ पर अगर आप लोन लेते हैं तो आपको देना पड़ता है। तो देखिए यहाँ पर टोटली बताया गया इस एप्लीकेशन से आप पाँच सौ रुपये से लेकर बीस हजार रुपये तक का ही लोन ले सकते हैं। आपको ज़्यादा अमाउंट का नहीं मिलेगा, पाँच सौ रुपये से लेकर बीस हजार रुपये तक का आपको लोन मिल जाएगा। आपको यहाँ पर जो लोन मिलेगा वो इकसठ दिनों से लेकर तीन सौ पैंसठ दिन यानी कि एक साल के लिए आपको लोन दिया जाएगा। साथ ही साथ यहाँ पर अगर इंटरेस्ट रेट की बात करें जो कि सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है, तो यहाँ पर इंटरेस्ट आपको 12 परसेंट से लेकर 36 परसेंट पर एनम यानी कि एक साल में आपको 36 परसेंट तक का इंटरेस्ट देना पड़ेगा अगर आप इस एप्लीकेशन से लोन अप्लाई करते हैं, लोन लेते हैं तो। तो चलिए मैं आपको अब जो है प्रोसेस बताता हूं कैसे आपको लोन अप्लाई करना है। तो सबसे पहले मैं आपको लोन अप्लाई करके दिखाता हूं, आगे मैं आपको एप्लीकेशन का नाम बता दूंगा, क्योंकि क्या होता है कि यहाँ पर एप्लीकेशन का नाम जब बता देता हूं तो बहुत सारे लोग इंस्टॉल कर लेते हैं और लोन अप्लाई करते हैं, यहाँ पर गलती कर देते हैं और उनका लोन रिजेक्ट हो जाता है। तो सबसे पहले आप प्रोसेस देख लीजिए यहाँ पर लोन कैसे अप्लाई होता है, कैसे आपका लोन अमाउंट बैंक में ट्रांसफर होता है। उसके बाद आप यहाँ पर लोन एप्लीकेशन को इंस्टॉल करेंगे और लोन अप्लाई करेंगे। अब देखिए सबसे पहले जब आप एप्लीकेशन को इंस्टॉल करके ओपन करते हैं, आपके सामने इस प्रकार से इंटरफेस आता है। नीचे आपको ऑप्शन मिलता है नेक्स्ट का, नेक्स्ट के ऊपर आप क्लिक करेंगे। अब देखिए यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा यस I understand, इसके ऊपर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको एक खाली बॉक्स मिलेगा, इस पर क्लिक करके नीचे आप क्लिक करेंगे। उसके बाद वाइल यूजिंग द ऐप और फिर से वाइल यूजिंग द ऐप पे और अलाउ पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आप अपना मोबाइल नंबर डालेंगे और उसके बाद कंटिन्यू के ऑप्शन पर नीचे क्लिक करेंगे। एक ओटीपी आपको सेंड किया जाएगा आपके मोबाइल नंबर पर, उस ओटीपी को आप यहाँ पर डालेंगे और सबमिट करेंगे। अब देखिए इस एप्लीकेशन से आपको इंस्टेंट अप्रूवल मिल जाता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं जैसे मोबाइल नंबर डाल के आप लॉगिन करेंगे, यहाँ पर आपको इस एप्लीकेशन से पांच सौ रुपये से लेकर दस हजार रुपये का इंस्टेंट अप्रूवल मिल जाता है।
आप इसको बासठ दिनों से लेकर यहाँ पर बासठ दिनों के लिए ले सकते हैं इस एप्लीकेशन से लोन को, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर आप जो भी लोन अमाउंट लेना चाहते हैं, जैसे कि यहाँ पर अगर आप, मैं बता दूं आपको, यहाँ पर अगर आप दो हजार रुपये सेलेक्ट करते हैं, दो हजार रुपये सेलेक्ट कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर फर्स्ट टाइम जब आप लोन अप्लाई करेंगे तो पांच सौ रुपये का ही सिलेक्ट करने का ऑप्शन आता है। अगर आप छोटा अमाउंट लेना चाहते हैं पांच सौ हजार रुपये, तो आप इस एप्लीकेशन को ट्राई कर सकते हैं। अगर आप ज्यादा अमाउंट का लोन लेना चाहते हैं, जैसे कि पांच हजार, दस हजार, पंद्रह हजार रुपये का लोन लेना चाहते हैं, तो मैं आपको और एक एप्लीकेशन का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स, कमेंट बॉक्स में दे दूंगा, जहां पर आप ओनली केवाईसी पर ज्यादा रुपये का भी लोन ले सकते हैं। यहां पर आप छोटे अमाउंट का पांच सौ हजार रुपये का लोन ले सकते हैं। अब देखिए ये अमाउंट आपको देखने को मिल जाएगा पांच सौ रुपये, यहाँ पर आप देख सकते हैं। आपको नीचे ऑप्शन मिलेगा नेक्स्ट का, टेन्योर सेलेक्ट करने के बाद आप नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। अब देखिए नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, आप आ जाएंगे नेक्स्ट पेज पर। यहाँ पर आपको अपना पूरा डिटेल्स फिल करना होता है। क्या क्या डिटेल्स फिल करना होता है वो मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले आप फर्स्ट नेम यहाँ पर डालेंगे, यहाँ पर लास्ट नेम, यहाँ पर पिन कोड डालेंगे। उसके बाद आप नीचे आएंगे, यहाँ पर नीचे आने के बाद यहाँ पर देखिए आप अपना जेंडर सेलेक्ट करेंगे, मेल फीमेल जो भी आप है वो आप यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आप अपना डेट ऑफ बर्थ डालेंगे, यहाँ पर फादर नेम, यहाँ पर मदर नेम डालेंगे। उसके बाद नीचे आएंगे, यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा आप कहाँ तक पढ़े लिखे हैं वो आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, और आप जहां तक पढ़े लिखे हैं वो आप यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे, जहां तक आप पढ़ रहे हैं, जहां तक आप पढ़े हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा गारंटर का, इसके ऊपर क्लिक करेंगे, आपका गारंटर कौन है वो आप सिलेक्ट करेंगे, कोई भी एक सिलेक्ट कर सकते हैं एग्जाम्पल, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आप ऑप्शन मिलेगा नीचे मोबाइल नंबर का, जिसका आप यहाँ पर गारंटर सेलेक्ट कर रहे हैं उसका मोबाइल नंबर डाल देंगे और सारा कुछ डिटेल्स यहाँ पर फिल करने के बाद नीचे ऑप्शन मिलेगा नेक्स्ट का, नेक्स्ट के ऊपर आप क्लिक करेंगे। आप देखिए नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, आपका यहाँ पर एड्रेस वगैरह सब कुछ देखने को मिल जाएगा। आपको यहाँ पर जो है जो एड्रेस आपका है अभी का, वो एड्रेस में आप अगर अभी रह रहे हैं तो आपको खाली बॉक्स को टिक करके नेक्स्ट के ऑप्शन पर नीचे क्लिक करना है। अब देखिए आप आ जाएंगे नेक्स्ट पेज पर। यहाँ पर आपको अपना प्रोफेशन डिटेल सेलेक्ट करना है, मैं आपको बता देता हूं। इसके लिए आपको सबसे पहले ऑप्शन मिलेगा एम्प्लॉयमेंट स्टेटस का, इसके ऊपर क्लिक करेंगे। आपका एम्प्लॉयमेंट स्टेटस क्या है, आप सैलरीड पर्सन है, कहीं पर जॉब करते हैं सैलरीड करेंगे। अगर आप सेल्फ एम्प्लॉयड है तो सेल्फ एम्प्लॉयड करेंगे। तो यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिल जाएगा, तीसरा ऑप्शन मिल जाएगा और चौथा ऑप्शन मिल जाएगा। सेल्फ एम्प्लॉयड का मतलब होता है आप अगर दुकान वगैरह करते हैं, खुद का बिजनेस करते हैं, सेल्फ एम्प्लॉयड पे क्लिक करेंगे। अब देखिए यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा मंथली इनकम का, आपका मंथली इनकम कितना है वो आप यहाँ पर डालेंगे। एग्जाम्पल आपका मंथली इनकम बीस हजार रुपये है तो आप बीस हजार रुपये डालेंगे। अब देखिए बहुत सारे लोग गलती क्या करते हैं कि बहुत सारे लोग क्या करते हैं मंथली इनकम दो पांच हजार रुपये या दस हजार रुपये डाल देते हैं, जिसके कारण उनका जो लोन होता है वो कैंसिल हो जाता है। तो यह गलती आपको नहीं करना है, आपको यहाँ पर कम से कम मंथली इनकम बीस हजार रुपये डालना ही डालना है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा पैन कार्ड नंबर डालने का, यहाँ पर पैन कार्ड नंबर डालेंगे। उसके बाद नीचे आएंगे, यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा आधार कार्ड नंबर डालने का, यहाँ पर आप अपना आधार कार्ड नंबर डालेंगे।
उसके बाद नीचे आएंगे, यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा। अब देखिए ये ऑप्शन ऑप्शनल है, इस ऑप्शन को आपको नहीं भरना है, इसको आपको खाली छोड़ देना है, भर, नहीं भरने से भी कोई बात नहीं है, ठीक है। यहाँ पर बस आपको एक ईमेल एड्रेस डाल देना है, ईमेल आईडी डाल देना है। उसके बाद नीचे आना है, यहाँ पर आपको खाली बॉक्स मिलेगा, दोनों खाली बॉक्स को आपको एक एक करके टिक करना है और सारा कुछ डिटेल्स फिल करने के बाद आपको नीचे ऑप्शन मिलेगा यहाँ पर नेक्स्ट का, नेक्स्ट के ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। अब आप आधार और पैन डिटेल्स डालकर नेक्स्ट करेंगे, आप आ जाएंगे नेक्स्ट पेज पर, जहां पर आपको अपना बैंक डिटेल्स फिल करना होता है। तो इसके लिए आपको यहाँ पर क्या करना है, सबसे पहले ऊपर में ऑप्शन मिलेगा आईएफएससी कोड, यहाँ पर आप अपने बैंक का आईएफएससी कोड डालेंगे। यहाँ पर आप अपने बैंक का नाम डालेंगे जिस बैंक में आपका अकाउंट है। यहाँ पर आप अपने ब्रांच का नाम डालेंगे, यहाँ पर ब्रांच का सिटी डालेंगे, किस किस सिटी में आपका ब्रांच है। उसके बाद यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा अकाउंट नंबर डालने का, यहाँ पर आप अपने बैंक का अकाउंट नंबर डालेंगे। कंफर्मेशन के लिए फिर से अकाउंट नंबर डालेंगे और उसके बाद सारा डिटेल्स फिल करने के बाद नीचे ऑप्शन मिलेगा सबमिट का, सबमिट पे क्लिक करके बैंक डिटेल्स को सबमिट करेंगे। अब आप आएंगे नेक्स्ट पेज पर, जहां पर आपको अपना आधार कार्ड, पैन कार्ड का फोटो अपलोड करना होता है और एक सेल्फी अपलोड करना होता है। तो इसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले ऊपर में ऑप्शन मिलेगा आधार कार्ड का फोटो अपलोड करने का। तो यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा फ्रंट साइड का और बैक साइड का। तो आपको फ्रंट साइड का और बैक साइड का एक एक करके फोटो अपलोड कर लेना है। यहाँ पर आपको अपना पैन कार्ड का फोटो अपलोड कर लेना है और यहाँ पर आपको क्लिक करना है सेल्फी वाले ऑप्शन पर और आपको एक क्लियर सेल्फी अपलोड कर लेना है। तो यहाँ पर मैं ये प्रोसेस कंप्लीट कर लेता हूं। अब यहाँ पर आप जैसे अपना आधार कार्ड, पैन कार्ड का फोटो अपलोड करेंगे, यहाँ पर आपको नेक्स्ट पेज में कॉन्ग्रेचुलेसन का मैसेज आ जाएगा और आपका जो लोन अमाउंट था, जैसे कि मेरा पाँच सौ रुपये का यहाँ पर अप्रूवल दिया गया था, मैं आपको बता दूं फर्स्ट टाइम यहाँ पर पाँच सौ या हजार रुपये का ही अप्रूवल दिया जाता है, ज्यादा रुपये का नहीं दिया जाता है। अब देखिए यहाँ पर लिखा है congratulation your loan application has been successfully submitted, यानी कि आपका जो एप्लीकेशन है वो सबमिट हो चुका है। आपको सिंपली यहाँ पर नीचे ऑप्शन मिलेगा डन का, डन के ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर मेरा जो एप्लीकेशन है, यहाँ पर पाँच सौ रुपये का अमाउंट मुझे दिया गया है, सात दिनों के लिए मुझे ये लोन प्रोवाइड किया गया है और छह सौ इक्कीस रुपये का मेरा ईएमआई बनेगा, यानी कि छह सौ इक्कीस रुपये मुझे चुकाना होगा। पाँच सौ रुपये के लोन में छह सौ इक्कीस रुपये चुकाना होगा। अब ये जो एप्लीकेशन है ये मेरा प्रोसेस में चल गया है। यहाँ पर बताया गया है कि आपको यहाँ पर 24 घंटे के अंदर आपका जो भी लोन अमाउंट अप्रूव्ड हुआ है वो आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफर हो जाएगा। तो इस प्रकार से अभी आप अगर पाँच सौ हजार रुपये का लोन एप्लीकेशन की तलाश में है तो इस एप्लीकेशन से लोन अप्लाई कर सकते हैं और लोन को बैंक में ले सकते हैं। मैंने आपको ए टू जेड प्रोसेस बता दिया है। अब इस एप्लीकेशन का नाम क्या है, कहां से इंस्टॉल करना है, चलिए मैं आपको बता देता हूं। तो देखिए इस एप्लीकेशन का नाम है rapid rupee personal loan application early access, ठीक है। इस एप्लीकेशन से आप यहाँ पर मैं आपने आपको जैसे पहले ही बताया था कि इस एप्लीकेशन से आप जो है पाँच सौ रुपये से लेकर बीस हजार रुपये तक का लोन ले सकते हैं और ये भी एप्लीकेशन एनबीएफसी रजिस्टर्ड एप्लीकेशन है, ठीक है। तो अगर आप लोन एप्लीकेशन से लोन लेना चाह रहे हैं तो आप इस एप्लीकेशन से अभी ले सकते हैं। मैंने आपको प्रोसेस बता दिया है और एप्लीकेशन का नाम भी बता दिया है। प्ले स्टोर से आप इंस्टॉल कर सकते हैं। सेकंड नंबर, अगर आपको बाय चांस इस एप्लीकेशन से लोन नहीं मिलता है या कोई भी प्रॉब्लम होता है तो मैं आपको और एक एप्लीकेशन का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स कमेंट बॉक्स में दे दूंगा, जहां से आप सिर्फ और सिर्फ केवाईसी पर यानी कि ओनली केवाईसी पर आपको लोन मिल जाता है और ज्यादा रुपये का यानी कि पचास हजार रुपये तक का लोन वहां से मिल जाता है। तो आपको एप्लीकेशन का लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा, जहां से आप इंस्टॉल करके लोन अप्लाई कर सकते हैं। तो बस आज के इस वीडियो में इतना ही। चलिए नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद पूरा वीडियो देखने के लिए।